Hello friends, good morning and welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. सड़सठवीं बीपीएससी प्रीलिम्स की परीक्षा अगस्त के आखिरी हफ्ते में होगी या नहीं होगी, इस पर अभी भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है। साथ ही साथ बीपीएससी के कर्मचारी ऐसा लगता नहीं कि परीक्षा के आयोजन में लगे हुए हैं, बल्कि लगता है कि सड़सठवीं बीपीएससी पेपर लीक मामले में कर्मचारी और अधिकारी अपने दामन को बचाने में लगे हुए हैं और सारा जोर उन्होंने परीक्षाओं के संचालन के बजाय अपने दामन को सफ़ेद रखने में ही लगा रखा है। इसी कारण आप देखेंगे कि बीच पिछले एक महीने में बीपीएससी ने एक भी बड़ी परीक्षा का न रिजल्ट जारी किया है, न परीक्षा के आयोजन के संबंध में कोई नोटिफिकेशन जारी किया है। अगर जारी किया है तो केवल पोस्टपोन करने के संबंध में लगभग पाँच से छः परीक्षाओं को पोस्टपोन किया जा चुका है। ऐसी स्थिति में जब सड़सठवीं बीपीएससी में छः लाख से अधिक अभ्यर्थी हैं, अगर आप चुपचाप बैठे रहेंगे तो हो सकता है कि परीक्षा और भी ज़्यादा डिले हो और कोई भी सूचना आयोग की वेबसाइट पर जल्दी अपलोड न की जाए। इस परीक्षा में बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि या तो प्रीलिम्स को लेकर छुट्टी ले चुके हैं, और आप जानते हैं अगर आप सरकारी नौकरी में होंगे या प्राइवेट नौकरी में होंगे तो छुट्टी को लेकर कितनी समस्या आती है। और वैसी परिस्थिति में जब इस परीक्षा के तैयारी के लिए आपने एक बार ऑलरेडी पहले ही इसी साल में छुट्टी ले रखी हो तो दूसरी बार छुट्टी मिलना कितना मुश्किल होता है। आप चाहते हैं कि आयोग पर दबाव बने तो स्क्रीन पर आपको ईमेल आईडी दिख रहा होगा आयोग का। इस ईमेल आईडी पर आप अधिक से अधिक मेल करें एग्जाम सिक्सटी सेवन के रिगार्डिंग कि सिक्सटी सेवन की परीक्षा कब आयोजित की जाएगी। कैलेंडर के अकॉर्डिंग परीक्षा अगस्त के आखिरी हफ्ते में आयोजित की जानी थी, लेकिन उसके रिगार्डिंग अभी कोई भी अपडेट नहीं है, न डेट आया है, न कोई इस तरीके की सूचना आई है कि किसी कारणवश परीक्षा को स्थगित किया जाता है। दूसरा जो आप देख रहे हैं वो आयोग के इंक्वायरी का फ़ोन नंबर है। आप इस पे फ़ोन लगाएँ और पूछें कि आखिर परीक्षा की क्या स्थिति है अभी। और ये अगला जो आप फ़ोन नंबर देख रहे हैं वो बीपीएससी के परीक्षा नियंत्रक अमरिंदर कुमार का फ़ोन नंबर है two two one five three six eight, landline number है। इस पर भी आप कॉल करके सिक्सटी सेवन परीक्षा के रिगार्डिंग जानकारी ले सकते हैं। क्योंकि अगर हम देखें कि बीपीएससी क्या, क्या पैटर्न चल रहा है तो फरवरी में जुडिशरी की रिजल्ट आई थी मेंस की, उसका इंटरव्यू का संचालन अभी तक शुरू नहीं हो पाया है, जो कि इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि किसी मुख्य परीक्षा के रिजल्ट आने के बाद चार से पाँच महीने तक इंटरव्यू का संचालन नहीं किया गया हो। अमूमन ऐसा, अमूमन ऐसा होता है कि एक से दो महीने में रिजल्ट आने के इंटरव्यू कराकर और रिज-, फाइनल रिजल्ट भी प्रकाशित कर दिया जाता है। सिक्सटी सिक्स बीपीएससी का भी रिजल्ट पेंडिंग है। सीडीपीओ प्रीलिम्स परीक्षा इस परीक्षा के आयोजन हुए दो महीने से ऊपर हो गए, लेकिन अभी तक इस प्रीलिम्स परीक्षा का भी रिजल्ट नहीं जारी किया गया है। आपने देखा होगा कि यूपीएससी की जब प्रीलिम्स परीक्षा हुई थी जून में, उसके मात्र 20 दिनों में प्रीलिम्स का रिजल्ट जारी कर दिया गया था। तो ऐसी क्या परिस्थितियाँ हैं कि बीपीएससी सीडीपीओ में जबकि छात्रों की संख्या भी कम है, रिजल्ट को नहीं जारी किया जा रहा है। ऐसा सूचना मिली कि जो आरक्षण की प्रक्रिया है उसमें परिवर्तन के कारण रिजल्ट में डिले हो रहा है। तो सारी चीज़ें जब कंप्यूटराइज है तो आप इस बदली हुई जो आपके रूल्स हैं अगर आप उसको अप्लाई कर देते हो तो ऑटो मोड में बहुत बड़ी प्रक्रिया नहीं है कि इसमें इतनी बड़ा इतना ज़्यादा समय लगे, लंबा डिले हो। तो सीडीपीओ के रिजल्ट के रिगार्डिंग भी आप इंक्वायरी पे पूछें। इसके अलावा ऑडिटर और एपीओ, एपीओ का केस भी क्लियर हो चुका है पटना हाई कोर्ट के डबल बेंच से, और जो एलपीए थी इस पर उसे पटना हाई कोर्ट के डबल बेंच ने डिसमिस कर दिया है। यानी कि जो सिंगल बेंच का डिसीजन था एडिशनल रिजल्ट जारी करने का, तो अब एडिशनल रिजल्ट जारी करके एपीओ की परीक्षा के संबंध में भी आयोग को जल्दी ही अपनी वेबसाइट पर अपडेट देना चाहिए कि एपीओ की परीक्षा, मुख्य परीक्षा कब तक आयोजित की जा सकती है। तो आप अपने हक के प्रति जागरूक हों, अधिक से अधिक ईमेल करें, फ़ोन करें, साथ ही साथ ट्विटर पर ट्रेंड कराएं कि सिक्सटी सेवन BPSC री एग्जाम का आयोजन कब किया जाएगा, क्योंकि अगर आप अपने अधिकारियों के अधिकारियों अधिकारों को लेकर जागरूक नहीं होंगे तो दूसरा कोई भी व्यक्ति आपके अधिकारियों अधिकारों को लेकर लड़ने के लिए तैयार नहीं होगा। तो इन चीज़ों को पालन करें ताकि जल्द से जल्द कोई नोटिफिकेशन आयोग अपनी वेबसाइट पर जारी करे। धन्यवाद।